नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा पेपर एक का पंचम भाग पर्यावरण अध्ययन का संभावित आंसर लेकर हम आए हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। पहला प्रश्न है, इनमें से क्या मानचित्र को पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल होना चाहिए? ये जो प्रश्न है कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन का दूसरा चैप्टर है। इसका सही जवाब होगा स्थानों, दूरी और दिशा के सापेक्ष स्थिति की समझने की क्षमता। अगला प्रश्न है, मोनू यात्रा में गया था तथा लौटकर उसने अपनी कक्षा में बताया कि वह भारत के सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग की यात्रा करके आया है। तो आपको बताना है कि मोनू कहाँ से कहाँ तक की यात्रा करके आया है। ये प्रश्न थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग की बात कही गई है और राष्ट्रीय राजमार्ग को हम संख्या में देखें तो लद्दाख से तमिलनाडु नेशनल हाईवे 47 है, वाराणसी से कन्याकुमारी नेशनल हाईवे 7 है, गुजरात से कर्नाटक नेशनल हाईवे 48 है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग की यात्रा करके आया है पूछा गया है, तो नेशनल हाईवे 7 होना यहाँ चाहिए, ऑप्शन बी वाराणसी से कन्याकुमारी। यदि दूरी की बात करें तो लद्दाख से तमिलनाडु 3000 के आसपास इसका डिस्टेंस है। तो ये जो क्वेश्चन है थोड़ा कंफ्यूजिंग है, आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ऑप्शन बी मैं ले रहा हूँ क्योंकि नेशनल हाईवे की बात कही गई है। अगला प्रश्न है, सरिता एक प्राथमिक विद्यालय में शिक्षिका है। पर्यावरण अध्ययन के एक कक्षा में पाठ पढ़ाने के बाद वह बच्चों से कुछ प्रश्न पूछती है। साथ ही वह यह भी कहती है कि पूछे गए प्रश्नों के उत्तर का सही गलत के रूप में आकलन नहीं किया जाएगा। इसलिए कहा गया क्योंकि सरिता इस तरीकों से यह पता लगाना चाहती है कि बच्चे कैसे सीख रहे हैं और अगले दिन के पाठ के लिए इसे कैसे मदद मिलेगी। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तंबाकू का धूम्रपान करने से फेफड़ों के एल्वियोलाई के शोथ के साथ होता है, ऑप्शन डी ब्रोंकाइटिस। कैफीन एक स्टिमुलेट है जो कि पाया जाता है कॉफ़ी में, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से किस पौधे में हेल्यूसिनोजेनिक गुण पाए जाते हैं? तो उपरोक्त सभी डी इसका सही जवाब होगा, धतूरा, एट्रोपा, एरिथ्रोजाइलोन।
ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ के अनुसार कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन की शिक्षा भाषा व गणित के माध्यम से दी जाती है। इन कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन के लिए कोई पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तक नहीं है। इसका मुख्य कारण है बच्चों को आसपास के वातावरण से संबंधित स्थापित करवाकर सख्त रूप से अप्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण अध्ययन की शिक्षा प्रदान करना। ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, क्या कारण है कि किसी मनुष्य के लिए नदी के जल की अपेक्षा समुद्र के जल में तैरना अधिक सरल क्यों होता है? क्योंकि समुद्र के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब होना चाहिए। ए और सी तो बिल्कुल नहीं है, बी और डी में थोड़ा कंफ्यूजन है। किस मनोवैज्ञानिक ने पर्यावरण पर विशेष महत्व दिया है? तो रूसो इसका सही जवाब होगा। पोलियो वैक्सीन की खोज करने वाले व्यक्ति है जोनास साल्क, ऑप्शन ए। निम्नलिखित पोषकों एवं उनके स्रोतों का अध्ययन कीजिए, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सेकंड और थर्ड। अगला प्रश्न है, यदि उत्पादक स्तर पर 20 जूल ऊर्जा ट्रैप की जाती है तब मोर के लिए निम्नलिखित खाद्य श्रृंखला में कितनी ऊर्जा उपलब्ध होगी? देखिए, ऊर्जा का स्थानांतरण टेन टेन परसेंट में होता है। यदि आप 20 का टेन परसेंट निकाले मोर के लिए चौथे स्तर पर, तो इसका आंसर आता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू जूल। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसका सही जवाब होगा एक और तीन। देख लीजिएगा, पहला और तीसरा। कोपरा नाम के कस्बे का मानचित्र पर लिखा जाता है, तो इसका सही जवाब होगा वन पॉइंट सेवन फाइव किलोमीटर। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण शास्त्र के संदर्भ में निम्नलिखित सभी वांछनीय अभ्यास है सिवाय, तो इसका सही जवाब होगा आलोचनात्मक चिंतन और समस्या समाधान के लिए क्षमता संवर्धन करने, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, पायरिया नामक रोग का कारक है, तो इसमें सही जवाब होगा एंट अमीबा जिंजेवेलिस, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, पक्षियों का अवलोकन करने पर हम पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन हिलाते हैं। इसका कारण यह है कि उनके नेत्र दो भिन्न भिन्न वस्तुओं में एक ही समय पर फोकस करते हैं। आपने देखा होगा कि पक्षी जो है एक साथ दो वस्तुओं पर फोकस कर सकते हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। के बाद अगला प्रश्न है, राम आम पसंद करता है, वह इन्हें जाड़े के लिए संरक्षित करना चाहता है। निम्नलिखित में से कौन सा तरीका संरक्षण के लिए उपयुक्त है? तो इसका सही जवाब होगा अचार एवं आम पापड़ बनाना। व्यक्तिगत परिवार प्रणाली के तेजी से बढ़ने का कारण है पाश्चात्यकरण, स्वतंत्र लाइफ स्टाइल की कल्पना। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। अंडा किसका भरपूर स्रोत है? तो विटामिन का है। मैनिग्लेटेड टर्शियन मलेरिया रोग का रोगजनक है तो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से क्या परियोजना कार्य के सोपान के अंतर्गत नहीं आता? इसका जवाब होगा लागू करना या कार्यान्वित करना। अगला प्रश्न है, अर्पिता प्राथमिक विद्यालय की एक शिक्षिका है, वह अपने विद्यालय में एक विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन करना चाहती है। आपके विचार से निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य सर्वाधिक उपयुक्त होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, शिक्षा के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराने के लिए। अगला प्रश्न है, विद्यालय में प्रयोगशाला में प्रयोग करते समय इनमें से किसका विकास नहीं होता? इसमें ऑप्शन सी, प्रयोगशाला के अभाव में छात्रों को विज्ञान का सच्चा ज्ञान प्राप्त होता है, ये नहीं पूछा गया है, इसलिए ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में निम्न में से कौन सा एक जीव से अधिक पोषण संस्तरण में पाया जाता है? तो इसमें मछली, ऑप्शन सी अधिक पाया जाता है, मछलियों की संख्या अधिक होती है और अलग-अलग पोषण स्तर में भी पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य श्रृंखला में सर्वाधिक संख्या में पाया जाता है? तो डीकम्पोजर, अपघटक बहुत भारी संख्या में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अवसादी प्रकार का जैव भू रासायनिक चक्र है? तो इसमें ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। अगला प्रश्न है, सालू ने रेलगाड़ी यात्रा करने के लिए एक अनारक्षित रेल टिकट खरीदी। इस टिकट से कौन-कौन सी जानकारी प्राप्त की जा सकती है? तो इसमें पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, है ना, सभी की जानकारी प्राप्त कर सकती है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। विश्व जल दिवस की अंतर्राष्ट्रीय पहल किस शहर में 22 मार्च उन्नीस सौ बयानवे में आयोजित पर्यावरण तथा विकास के संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में की गई थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, विश्व जल दिवस की अंतर्राष्ट्रीय पहल रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में आयोजित की गई थी, ऑप्शन सी। और आज का अंतिम प्रश्न है, ये जो प्रश्न है फिर से रिपीट हुआ है। नीलम अपनी कक्षा में बच्चों को पक्षियों के बारे में पढ़ा रही थी। अचानक विद्या ने प्रश्न किया कि पक्षी अपनी गर्दन ज़्यादा क्यों नहीं हिलाती। नीलम निम्नलिखित में से क्या उत्तर देगी? क्योंकि पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। तो ये था साथियों पेपर वन इन्वायरमेंट का संभावित आंसर। मैच करके बताइएगा कि आपका कितना अंक आ रहा है। धन्यवाद।